बच्चो पूरी दुनिया टाइगर को बचाने में लगी हुई है भारत ने भी 1972 में टाइगर प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया और टाइगर को बचाने में जुट गया उसमें भारत को सफलता भी मिल रही है प्रजानते ऐसा किया क्यों जा रहा है क्योंकि टाइगर की स्टोन स्पीशी है की स्टोन स्पीशी ऐसी स्पीशी होती है जिस पर बहुत सारी दूसरी स्पीशी का वजूद टिका होता है for example अगर टाइगर इस दुनिया से चला गया तो हिरन भी कुछ दिनों बाद इस दुनिया में से खतम हो जाएगा जानते हैं क्यों टाइगर तो हिरन को खाता है फिर ऐसा क्यों होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि टाइगर हिरन को खाता रहता है और हिरन की पॉपुलेशन को कंट्रोल करके रखता है उससे होता यह है कि हिरन के बीच में फूड को लेकर इंटर्नल कंपिटीशन कभी नहीं आता और हिरन की स्पीशी आने की प्रजाती हमेशा बनी रहती है तो टाइगर का बचा होना हिरन की स्पीशी को बचे रहने के लिए जरूरी है